Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter Everyday. Lucknow University B.Ed 3rd Semester पेपर 1 की बात करेंगे। पेपर फर्स्ट जिसका नाम है शिक्षा में मापन एवं मूल्यांकन, measurement and evaluation in education. Dear friend, Lucknow University B.Ed 3rd Semester की ये पहली Class रहेगी, पेपर फर्स्ट रहेगा आपका, ठीक है, जिसमें हम लोग मापन और मूल्यांकन की बात करेंगे। बहुत ही आसान भाषा में इसको समझेंगे, पिक्चर्स के माध्यम से समझते हुए चलेंगे। मैं आपको पूरी तरीके से समझाऊंगा पिक्चर्स के माध्यम से कि मापन क्या होता है और मूल्यांकन क्या होता है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को इसमें कंफ्यूजन रहता है मापन और मूल्यांकन में, लेकिन इन पिक्चर्स के माध्यम से, उदाहरण के माध्यम से हम लोग इन सब चीज़ों को बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ पाएंगे। हमारे जो नोट्स हैं बहुत ही आसान भाषा में, इजी से इजी लैंग्वेज में लिखे गए हैं और पिक्चर्स का यूज इसलिए किया गया है क्योंकि जब हमारे सामने कोई एग्जाम्पल होता है, उदाहरण, और उस उदाहरण को जब हम सामने प्रत्यक्ष रूप में देख पाते हैं तो चीज़ें हमें ज़्यादा जल्दी समझ आती हैं और लॉन्ग टाइम के लिए दिमाग में स्टोर हो जाती हैं। इसलिए ये जो Class रहेगी आपके लिए एकदम कतई रामबाण सिद्ध होने वाली है। बहुत ही अमेजिंग Class, Class में अगर आप लास्ट तक बने रहते हैं डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाले हैं। और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। और हमारे पेड नोट्स लेने के लिए आप हमें इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं nine six two eight one eight two six four nine, ठीक है, nine six two eight one eight two six four nine. इस नंबर पर मैसेज करके लिखिएगा Lucknow University B.Ed 3rd Semester notes, ठीक है, यूनिवर्सिटी का नाम लिखिएगा, B.Ed 3rd Semester notes लिखिएगा। और क्योंकि बहुत सारे यूनिवर्सिटीज का मैसेज आता है, ये जो नोट्स जिनसे मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये आपको, अ, फीस पे करने के बाद ही आपको मिल पाते हैं, ठीक है। फीस इनकी बहुत कम होती है, हम आपको बता देते हैं, ओनली टू हंड्रेड, 200 फीस है आपकी सभी सब्जेक्ट की। आपके तीन ही सब्जेक्ट हैं, तीनों सब्जेक्ट की फीस 200 रुपीज है। चलिए फिर बात करते हैं। देखिए पहली, अ, पहला ही पॉइंट, ये पहला पेपर आपका शिक्षा में मापन और मूल्यांकन। सबसे पहले हम बात करते हैं यूनिट फर्स्ट और चैप्टर फर्स्ट की, जिसका नाम है मापन और मूल्यांकन, ठीक है। मापन जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है। जो मापन है वह जीवन पर्यंत चलने वाला एक प्रोसेस है और यह व्यक्ति के जीवन के साथ शुरू होता है। जैसे ही व्यक्ति का जीवन शुरू होता है उसके जीवन में मापन शुरू हो जाता है और मृत्यु के साथ समाप्त होता है। इसको और बेहतरीन समझते हैं। मान लीजिए हमने कहा कि मापन जो है वह व्यक्ति के जीवन के साथ शुरू होता है। जैसे बच्चा पैदा होता है, जैसे ही बच्चा पैदा होता है तो आप क्या करते हैं, सबसे पहले घड़ी देखते हैं। घड़ी क्यों देखते हैं? देखते हैं कि बच्चा कितने बजकर के कितने मिनट पे पैदा हुआ है। समय देखते हैं कि नहीं देखते हैं, ठीक है, ये समय देखना मापन कहलाएगा। दूसरी बात, फिर उस बच्चे को उठा करके डॉक्टर वेट मशीन पे रख देते हैं। सबसे पहले उसका वेट किया जाता है कि बच्चे का वेट कितना है। क्या है ये? मापन है। जीवन के साथ ही मापन शुरू हो गया। आप स्कूल में पढ़ने के लिए जाते हैं, किस कक्षा में पढ़ रहे हैं, है ना, या क्लास में कितने स्टूडेंट्स हैं, कितने एब्सेंट हैं, कितने प्रेजेंट हैं, ये सब क्या है? मापन है। आप ट्रैवलिंग करते हैं, यात्रा के दौरान आप ये देखते हैं कि हमें कितनी डिस्टेंस तय करनी है, कितनी दूरी तय करनी है, कितनी दूरी हम तय कर चुके हैं और कितना अभी बाकी है। ये क्या है? ये मापन कहलाता है। हम लोग अपनी गाड़ी की स्पीड देखते हैं कि हम कितने पे चल रहे हैं, ये क्या है? ये मापन कहलाएगा। हमारे जीवन में रोज डेली रूटीन में पैसे का लेन देन होता है, शर्मा जी से कितने लेने हैं, वर्मा जी को कितने देने हैं, अकाउंट में कितना है, ये सब हर एक चीज की गिनती, काउंटिंग जो है वो क्या है, वो वो मापन कहलाती है। अगर कभी हमें फीवर आ जाता है तो हम डॉक्टर हमारा टेम्परेचर चेक करते हैं, फीवर चेक करते हैं, ये क्या है? मापन कहलाता है। घर में जो भी सब्जी बनती है उसमें जो भी घर में पकवान बनते हैं उनमें मिर्च मसाला माप करके डाला जाता है, कितने कितने कप चाय बन रही है उसमें कितने नमक चीनी डालनी है, कितनी चाय पत्ती डालनी है, कितना दूध डालना है, या जो भी सब्जी बन रही है कितनी इलायची डालनी है, कितना धनिया डालना है, कितना हल्दी डालना है, कितनी अदरक डालनी है, ये सब एक मापन ही तो है। ऐसा तो है नहीं कि जितना मर्जी उतना उठा के मुट्ठा भर के डाल दिया, नहीं, एक जो है क्वांटिटी होती है इन सब चीजों की, ये सारा ही मापन कहलाता है। ठीक है। और दूसरी बात हमने कहा व्यक्ति की मृत्यु के साथ समापन होता है। जब व्यक्ति मर जाता है तब भी लोग कहते हैं कि इतने कुंटल लकड़ी ले आओ, क्वांटिटी हुई कि नहीं हुई, है ना, उसके साथ ही उससे उत-, उतनी ही कुंटल लकड़ी आ गई, उसमें उसको निपटा दिया गया, ये भी एक क्या है, मापन है। तो ये जो आप देख पा रहे हैं ना, ये सब क्या है, मापन के उदाहरण हैं। कुल मिलाकर के जहां गणितीय संख्या का प्रयोग होता है, जहां क्वांटिटी यूज होती है, वो हमारा मापन के अंतर्गत आता है। और समझते हैं डीपली इसको। शिक्षा के क्षेत्र में हम जब एक विद्यार्थी की योग्यताओं और विशेषताओं की मात्रा को गणितीय इकाइयों में, क्या गणितीय इकाइयों में निश्चित करते हैं तो वह मापन कहलाता है। बच्चा स्कूल से आया है, अपना रिपोर्ट कार्ड लेके आया है, पेरेंट्स रिपोर्ट कार्ड देख रहे हैं, वो देख रहे हैं कि बच्चा हमारा कितने परसेंट मार्क्स लेकर के आया है, ठीक है, किस सब्जेक्ट में कितने मार्क्स हैं, डिवीजन कौन सी आई है, क्लास में रैंक कौन सी आई है, ठीक है, ये सब जो गणितीय इकाइयों में हम लोग निश्चित कर रहे हैं वो सारा ही मापन के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो हम टोटल मार्क्स देखते हैं कितने हैं, फिर हम उसकी परसेंटेज निकालते हैं, फिर सब्जेक्ट वाइज देखते हैं, फिर उसका डिवीजन निकालते हैं, ये सब क्या है, मापन के अंतर्गत आता है। बात क्लियर हुई? आगे बढ़ते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में मापन का प्रारंभ विलियम वुंट के द्वारा 1879 में जर्मनी के नगर लिपजिंग में मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला की स्थापना के परिणामस्वरूप हुआ था। यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में मापन का शुरुआत कब किसने की थी? तो विलियम वुंट ने किया था। कब किया था? 1879 में किया था। इतना आप याद रखेंगे, काम चल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे बढ़ते हैं, देखिएगा आज वर्तमान समय में शिक्षा का जो प्रमुख उद्देश्य है वह मानव व्यवहार में परिवर्तन लाना है, कि जो मानव का जो बिहेवियर है, जो उसका व्यवहार है, उसमें परिवर्तन ला सके हम शिक्षा के माध्यम से, एक इंसान को सच्चा इंसान बना सके हम। मानव व्यवहार में परिवर्तन किस रूप में किया जा रहा है कि वह ठीक दिशा में हो रहा है या नहीं, मनुष्य के अंदर, मनुष्य में शिक्षा के माध्यम से जो परिवर्तन किया जा रहा है वो सही डायरेक्शन में हो रहा है कि नहीं हो रहा है, पॉजिटिव जा रहा है कि निगेटिव जा रहा है, है ना, ये सब क्या है, मापन है। ये जानने के लिए मानव व्यवहार का मापन बहुत जरूरी है। उसमें कितना डेवलपमेंट हुआ है, कितना विकास उसका हो पाया है कि नहीं हो पाया, मनुष्य जिस स्टेज पे था वह उससे आगे बढ़ा है कि पीछे चला गया है, इन सब चीजों का जो है मापन, इन सब चीजों को जानना मापन कहलाता है। इन सब चीजों को जानने के लिए मापन किया जाता है व्यक्ति का। मानव की शारीरिक और मानसिक विशेषताओं को नियमों के आधार पर प्रतीकों, अंकों और संख्याओं के रूप में अभिव्यक्त करना ही मापन कहलाता है। मनुष्य की शारीरिक विशेषता क्या है? शारीरिक का मतलब उसकी लंबाई कितनी है, है ना, ऊंचाई व्यक्ति की कितनी है, कितने फीट लंबा है वो, कितना मोटा है, ठीक है, उसका वेट कितना है, ठीक है, और मानसिक विशेषताओं, उसकी, उसका आईक्यू लेवल क्या है, बुद्धि लब्धि क्या है उसकी, इन सब चीजों को जो हम मापते हैं वही मापन कहलाता है। इन चीजों को हम प्रतीकों के माध्यम से व्यक्त करते हैं। अंकों में भाई उसका वेट है 80 किलो वेट है, है ना, और 5.9 इंच की लंबाई है उसकी, है ना। संख्याओं के रूप में इन चीजों को हम अभिव्यक्त करते हैं, वही हमारा मापन कहलाता है। मापन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति के गुण का मापन मात्रा के रूप में किया जाता है। उसकी क्वालिटीज का जो मापन है, जो मेजरमेंट है, वो मात्रा के रूप में किया जाता है। और समझते हैं, देखिएगा, सॉरी, बालकों की उपलब्धि उनके द्वारा अर्जित ज्ञान तथा कौशल की मात्रा का पता लगाना मापन है। मैं आपको बिल्कुल इस तरीके से मापन समझाना चाह रहा हूं कि आप दोबारा आपको मापन पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े। एक बार हमारी पीडीएफ पर नजर डालें, समझने की भी जरूरत नहीं है, खाली नजर डालेंगे और आपको समझ आ जाएगा मापन क्या होता है। बालकों की उपलब्धि क्या है, बच्चे ने कितना अचीवमेंट किया है, उसने कितना ज्ञान अर्जित किया है, उसके अंदर कितनी स्किल्स डेवलप हो पाई है, इन सब चीजों का पता लगाना ही हमारा मापन कहलाता है। अधिकांश लोग, ज्यादातर लोग मापन और मूल्यांकन को एक ही समझ लेते हैं कि ये एक ही चीज है, मापन भी वही है, मूल्यांकन भी नहीं वही है। My dear friend, this is wrong, ये गलत बात है। मापन और मूल्यांकन दोनों एक नहीं है, एक ही मान लेते हैं जो कि उचित नहीं है, क्योंकि मापन जो है वह इवैल्यूएशन का एक पार्ट है, एक हिस्सा है, अथवा हम कह सकते हैं उसकी एक प्रविधि है। किसी वस्तु के गुणों का उचित इकाई में मूल्यांकन करना, उचित इकाई में, इकाई में, यूनिट में उसको इवेलुएट करना, जैसे कि मात्रा में, है ना, इसकी मात्रा कितनी है, एक किलो है, एक लीटर है, एक मीटर है, ठीक है। अंकों में, अंक जहां पे डिजिट आ जाती है, औसत क्या है, एवरेज क्या है, परसेंटेज क्या है, ये सब चीजें हमारी मापन कहलाती हैं। किसी भी वस्तु के गुणों का उचित इकाई में मूल्यांकन करना, उचित इकाई में संख्या के माध्यम से उसका मूल्यांकन करना मापन कहलाता है। किसी प्रक्रिया या वस्तु के महत्व का निर्धारण मूल्यांकन कहलाता है। अब यहाँ पे आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे होंगे, समझा देता हूं आपको। किसी प्रक्रिया या वस्तु के महत्व का निर्धारण मूल्यांकन कहलाता है। महत्व यानी किसी चीज का इंपॉर्टेंस जानना, इस चीज की वैल्यू क्या है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसका फीडबैक क्या है, ये सब चीजें, इसकी परफॉर्मेंस कैसी रही है, ये सब चीजें मूल्यांकन के अंतर्गत आती हैं। और डीपली समझिए, आप यहाँ पे दो पिक्चर देख पा रहे होंगे, ठीक है। देखिए इवेल्युएशन क्या होता है। इवेल्युएशन का मतलब होता है मूल्यांकन। मूल्यांकन में एक क्राइटेरिया देखा जाता है, चीजों की एनालिटिक्स देखी जाती है, उसका विश्लेषण देखा जाता है, परफॉर्मेंस कैसी रही, आउटस्टैंडिंग रही, एक्सीलेंट रही, वेरी गुड रही, एवरेज रही, अप्रोच क्या रही, इंप्रूवमेंट कितना हुआ है उसके अंदर, रिजल्ट कैसा रहा, ठीक है, फीडबैक क्या है, असेसमेंट क्या है, ये सब चीजें हमारी मूल्यांकन के अंतर्गत आती हैं। और आसान भाषा में समझिए, आप बच्चे का रिजल्ट लेकर के आते हैं, उसमें यहाँ पे टिक होता है, नहीं तो यहाँ पे, नहीं तो यहाँ पे, ये जो होता है और रिजल्ट बच्चे का कैसा रहा, आउटस्टैंडिंग रहा, ये मूल्यांकन हो जाएगा। बच्चे ने कितने परसेंट मार्क्स गेन किए, ये मापन हो जाएगा। सुनिए मेरी बात फिर से एक बार, आप बच्चे का रिजल्ट लेकर के आए, उसमें लिखा था 90% मार्क्स, ठीक है, और आउटस्टैंडिंग पर टिक था। अब दोनों में अंतर समझिए, 90% जो था ये उसके रिजल्ट का मापन था, आउटस्टैंडिंग पर जो टिक था ये उसके रिजल्ट का मूल्यांकन था। बात क्लियर हो गई, आपके दिमाग में घुस गई होगी। बच्चे का रिजल्ट 90% था, 90% जो था ये उसका मापन था, आउटस्टैंडिंग जो था ये उसके रिजल्ट का मूल्यांकन था। किसी भी चीज का एनालिटिक्स करना, एनालिसिस करना, विश्लेषण करना, ये परफॉर्मेंस देखना, ये मूल्यांकन कहलाता है। बच्चा हमारा आउटस्टैंडिंग रहा या एक्सीलेंट रहा या वेरी गुड रहा या एवरेज है या बिलो एवरेज है, ये उसका मूल्यांकन है। बच्चे ने जो है कि 90% मार्क्स गेन किए हैं, ये उसका मूल्यांकन हो जाएगा। बात क्लियर हुई? और आसान भाषा में समझिए, मापन में यह पता चलता है कि कोई वस्तु कितनी है, और मूल्यांकन में ये पता चलता है कि कितनी अच्छी है। एक बात और समझिए, मापन में क्वांटिटी होती है, क्या होती है? क्वांटिटी, और मूल्यांकन में क्वालिटी देखी जाती है। क्या बात समझ में आई? मापन में क्वांटिटी यानी कि मात्रा देखी जाती है और मूल्यांकन में क्वालिटी देखी जाती है। यहाँ पे मात्रा क्या है? 90% मार्क्स क्वांटिटी है और आउटस्टैंडिंग रिजल्ट रहा ये उसकी क्वालिटी है। बात समझ में आ गई। लेकिन अभी मूल्यांकन और मापन के बीच अंतर संबंध, इसके बारे में डिटेल में आगे बात करेंगे। ये मैंने यहाँ पे इसलिए इतना समझा दिया ताकि आप समझ पाए कि मापन और मूल्यांकन के बीच डिफरेंस क्या है। बाकी पॉइंट तो हमारा मापन का ही चल रहा है, ठीक है, समझाना जरूरी था आपको। मापन की अब कुछ डेफिनेशंस हैं, उनको समझ लेते हैं। कॉम्प बेल कहते हैं, नियमों के अनुसार वस्तुओं या घटनाओं को अंकों या संख्याओं में व्यक्त करना मापन कहलाता है। जहां मापन होगा वहां संख्याएं, इकाई ये जरूर होगा, ठीक है। अंकों में या संख्याओं में जो भी चीज हम संख्याओं में मापते हैं, अंकों में मापते हैं, डिजिट में मापते हैं, यूनिट में मापते हैं, वो सारा हमारा मापन के अंतर्गत आता है। जैसा कि रॉस महोदय कहते हैं, मापन एक परिमाणीकरण यानी कि क्वांटिफिकेशन प्रक्रिया है। क्वांटिटी आपकी मापन कहलाती है, क्वालिटी आपकी मूल्यांकन कहलाती है। जेपी गिलफोर्ड कहते हैं, निश्चित नियमों के अनुसार वस्तुओं या घटनाओं को अंक प्रदान करना मापन कहलाता है। और करलिंगर कहते हैं कि मापन जो है वो नियम के अनुसार वस्तुओं या घटनाओं को संख्या प्रदान करना मापन कहलाता है। इतना याद रखिए कि वस्तुओं या घटनाओं को संख्या प्रदान करना मापन कहलाता है। बात इतनी क्लियर हुई। डियर फ्रेंड, अगर हमारे नोट्स आप ले लेते हैं तो ना तो आपको बुक्स परचेज करने की ज़रूरत रहेगी, ना तो आपको इजी नोट्स परचेज करने की ज़रूरत रहेगी। आपको सारा कंटेंट हमारी पीडीएफ से ही मिल जाएगा। पूरी तैयारी आप यहाँ से कर सकते हैं। हमने फर्स्ट सेमेस्टर में क्लासेज ली थी आपकी, सेकंड सेमेस्टर में नहीं पढ़ाया था, लेकिन इंपॉर्टेंट फिर भी बताया था। इस बार कंप्लीट सिलेबस करवाया जाएगा। और आगे बढ़ते हैं, मापन के अंग देखिए, फैक्टर्स ऑफ मेजरमेंट समझते हैं। मापन के मुख्य तीन अंग होते हैं। कौन-कौन से तीन अंग होते हैं भाई, उनको हम समझते हैं। देखिए, पहला वह वस्तु या प्राणी अथवा क्रिया जिसकी किसी विशेषता का मापन होना है। देखिए, मापन करने के लिए एक तो वो चीज चाहिए जिसका मापन करना है, सीधी सी भाषा में समझिए। मापन के लिए सबसे पहला अंग है वो वस्तु चाहिए, वो प्राणी चाहिए जिसका हमें मापन करना है, जिसकी विशेषता का मापन करना है। दूसरी बात, हमको वो औजार चाहिए जिससे मापन करना है, मापने का वो उपकरण चाहिए, वो टूल चाहिए, वो विधि चाहिए जिससे हमें मापन करना है। तीसरी चीज मापन में कौन सी लगती है, वो व्यक्ति भी चाहिए जो मापन करता है, यानी कि मापन करता चाहिए। पहली बात जिसका मापन होना है वो चाहिए, दूसरी बात औजार चाहिए, तीसरी बात जो मापन करने वाला है वो चाहिए। इन तीनों चीजों को मिला करके हमारा मापन पूरा होता है। मापन के कुछ प्रकार हैं, किस किस तरीके से मापन किया जाता है। सामान्यतः मापन के तीन प्रकार होते हैं। एक तो निरपेक्ष मापन होता है जिसको हम इंग्लिश में एब्सोल्यूट मेजरमेंट कहते हैं। दूसरा सामान्यीकृत मापन होता है जिसको इंग्लिश में नॉर्मेटिव मेजरमेंट कहते हैं। फिर इप्सेटिव मापन होता है जिसको हम इप्सेटिव मेजरमेंट कहते हैं। अब इनको एक एक करके डिटेल में समझने का प्रयास करते हैं, थोड़ा डीपली और थोड़ा दिमाग लगाइएगा इसको समझने में। निरपेक्ष मापन क्या होता है देखिएगा। निरपेक्ष मापन वह है जिसमें परम शून्य, परम शून्य यानी कि एब्सोल्यूट जीरो की कंडीशन पॉसिबल होती है, ठीक है, जिसका पैमाना जो होता है, मापने का जो उपकरण होता है वो शून्य से शुरू होता है, शून्य, एक, दो, तीन, चार, इस तरीके से उसमें नंबरिंग शुरू होती है। शून्य से अधिक होने पर धनात्मक, अगर हम शून्य से इधर बढ़ रहे हैं तो पॉजिटिव जा रहे हैं, और अगर शून्य से इधर जा रहे हैं तो निगेटिव जा रहे हैं। कहने का मतलब है शून्य से अधिक होने पर धनात्मक और शून्य से कम होने पर ऋणात्मक मापन होता है। कोई भी चीज है अगर वो शून्य से कम जा रही है तो वो निगेटिव में चली जाएगी, अगर शून्य से एक नंबर भी ऊपर है तो पॉजिटिव में चली जाएगी, है ना। जैसे अगर किसी उपलब्धि परीक्षण में किसी कोई भी अचीवमेंट में छात्र को शून्य अंक प्राप्त होते हैं, अब भाई हम लोग कई बार टेस्ट होते थे हम लोगों के ना, तो कई बार जीरो नंबर आ जाते थे, ठीक है, मतलब हम ऊपर ऐसे करके नीचे बीस दे देते थे, ऐसे जीरो नंबर भी तो हमारे आ जाते थे कभी-कभी। वो क्या था, जीरो से अंक वहां से शुरू हो रहा है ना, तो शून्य अंक प्राप्त होते थे। तो इसका अर्थ ये नहीं होता कि उस विषय में छात्र की योग्यता शून्य है, तो ऐसा तो होता नहीं था अगर हमारे हम बिल्कुल जीरो हैं उस, उस सब्जेक्ट में, ऐसा नहीं, हमारी योग्यता उसमें शून्य नहीं होती है। इसका मतलब ये होता है कि छात्र उपलब्धि परीक्षण के किसी भी प्रश्न को हल करने में असमर्थ रहा। आपने निरपेक्ष मापन में क्या समझा? निरपेक्ष मापन में आपने ये समझा कि इसको मापने का जो पैमाना होता है वो जीरो से शुरू होता है, और इसमें अगर हम जीरो से आगे बढ़ते हैं तो धनात्मक होता है, पीछे जाते हैं तो ऋणात्मक होता है। उदाहरण समझ लीजिए, अगर हमारे रिजल्ट में, हमारे टेस्ट में जीरो मार्क्स आते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हम उस सब्जेक्ट में बिल्कुल बुद्धू हैं, इसका मतलब ये है कि वो जो प्रश्न थे वो हमको नहीं आते थे, बाकी ज्ञान हमको पूरा है, ठीक है। ये निरपेक्ष मापन होता है। सामान्यीकृत मापन में क्या होता है कि इस मापन में प्राप्तांक जो होते हैं वो प्राप्त अंक जो होते हैं वो एक दूसरे से प्रभावित नहीं होते हैं और वे स्वतंत्र रूप से प्राप्त होते हैं। इसमें परम शून्य की संभावना नहीं होती है, ठीक है। इस मापन द्वारा प्राप्त परिणामों की व्याख्या गणितीय आधार पर नहीं की जाती। ये बड़ी प्रॉब्लम ना, इसीलिए तो यहाँ पे परम शून्य की संभावना नहीं होती, एब्सोल्यूट जीरो की पॉसिबिलिटी नहीं होती है, क्योंकि इसकी गणना ही गणितीय आधार पर नहीं की जा सकती, क्योंकि इस मापन में परम शून्य नहीं होता है। कैसे? जैसे कि अगर मोहन को अंग्रेजी परीक्षा में 60 अंक और सोहन को 30 अंक प्राप्त होते हैं, वहां पे हम इस मापन का यूज करते हैं। तो हम ये नहीं कह सकते कि अंग्रेजी विषय में मोहन की योग्यता सोहन की योग्यता से दो गुनी है, वह दो गुनी से कम भी हो सकती है, अधिक भी हो सकती है। ऐसा थोड़ी कि उसके 60 नंबर आ गए हैं, उसके 30 आ गए हैं, तो यहाँ पे योग्यता दोगुनी हो गई। मार्क्स जरूर दो गुने हैं, लेकिन योग्यता दोगुनी नहीं हो सकती। योग्यता ज़्यादा भी हो सकती, कम भी हो सकती है। कई बार बहुत पढ़ने वाले बच्चे कम पढ़ने वालों से नंबर कम भी ले आते हैं, लेकिन उनके अंदर जो क्रिएटिविटी है, जो सृजनात्मकता है, जो प्रतिभाशीलता है, वो तो अलग है ना। क्योंकि ऐसे बच्चे, जैसे कि आपने इडियट 3 मूवी देखी होगी, है ना, उस तरीके का बच्चा। इस प्रकार की मापों की व्याख्या सांख्यिकी गणनाओं जैसे कि केंद्रीय प्रवृत्ति मानों और विचलन मानों की सहायता से की जा सकती है। अब लास्ट बचता है हमारा इप्सेटिव मापन। क्या बचता है? इप्सेटिव मापन बचता है। देखिएगा, इप्सेटिव शब्द का प्रयोग मापन के क्षेत्र में सबसे पहले रेमंड कैटल ने किया था। इस बात को point to be noted. Ipsative शब्द का प्रयोग मापन के क्षेत्र में सबसे पहले रेमंड कैटल ने सन 1944 में किया था। इसमें व्यक्ति या छात्र के सामने कुछ ऐसे क्वेश्चंस, कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स रखी जाती हैं और छात्र को उन्हें एक सीक्वेंस देने के लिए कहा जाता है। अभी और डीपली आप समझ पाएंगे लास्ट में। देखिए, अगर छात्र किसी एक स्टेटमेंट को पहली वरीयता दे देता है, उसको एक नंबर एक दे देता है, अभी उदाहरण के तौर पर समझाएंगे, तो वह दूसरे कथन को ये वरीयता या अंक अंक नहीं दे सकता। इस प्रकार के मापन उपकरण को बाध्य चयन प्रश्न यानी कि फोर्स चॉइस आइटम कहा जाता है और इसके द्वारा मापन को इप्सेटिव मापन कहा जाता है। जैसे कि आपको मैं समझाता हूं, इस प्रकार के मापन में सभी छात्रों को 1 2 3 4 आदि अंक प्रदान करने होते हैं, इसलिए सभी छात्र के मध्यमान और मानक विचलन समान होते हैं। ये आपको समझ नहीं आया, मैं समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए इप्सेटिव मापन है, ये आपको चार चीजें चार चीजें दे दी गई। एक तो आपको दे दिया गया सत्य दे दिया गया, ठीक है। दूसरा आपको ईमानदारी दे दिया गया, क्या दिया गया? ईमानदारी दिया गया, ठीक है। सत्य, ईमानदारी, मित्रता का भाव, और तीसरी चीज आपको, चौथी चीज आपको दे दी गई एक दूसरे का सहयोग। अब आपसे कहा गया कि इनको सीक्वेंस देना है, आपको इनको क्रम देना है। आपने सबसे बड़ा जो नंबर दिया वो मित्रता को एक नंबर दे दिया। अब ये बताइए, क्या जो आपने इसमें मित्रता को एक नंबर दिया, क्या ईमानदारी को एक नंबर आप दे पाएंगे? आप क्या सत्य को आप एक नंबर पे आप ले पाएंगे? यानी कि अगर ईमानदारी को एक दे दिया है तो वो अंक किसी दूसरे को नहीं दे सकते। और इसी प्रकार अगर आपने ईमानदारी को आप दो नंबर पे ले आए हैं तो तो जो है सत्य को आप दूसरा नंबर नहीं दे सकते, है ना, सहयोग को आप दूसरा नंबर नहीं दे सकते। अब आप क्या करेंगे भाई, इसको या तो इसको तीन नंबर देंगे, अगर आपने इसको तीन नंबर दे दिया है तो सहयोग को आप तीसरा नंबर नहीं दे सकते, सहयोग को चार नंबर पे आना पड़ेगा। ये होता है सीक्वेंस में लाना और इसी को कहते हैं इप्सेटिव मेजरमेंट। ठीक है, इसमें जो इसे ही बाध्य चयन कहा जाता है। क्या? इसे बाध्य चयन यानी कि फोर्स चॉइस आइटम कहा जाता है। उसमें जो प्राप्त अंक होते हैं वो एक दूसरे से प्रभावित होते हैं। यही बात अन्य छात्रों से रिलेट भी करती है। और आपसे बताना चाहेंगे कि इस प्रकार का कंटेंट आप पढ़ने के लिए हमें ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ इस यही आपको पीडीएफ फॉर्म में मिलता है, जो आपको इस नंबर पर मैसेज करने के लिए nine six two eight one eight two six four nine, ठीक है, लखनऊ यूनिवर्सिटी डालिएगा, B Ed third semester Lucknow university notes, इस नंबर पर मैसेज कीजिएगा nine six two eight one eight two six four nine. आपको तीनों सब्जेक्ट के कंप्लीट नोट्स मिलेंगे, लेकिन जब आप मैसेज करेंगे उसमें आपको सिर्फ पेपर थर्ड फॉरवर्ड किया जाएगा, क्योंकि ये पेपर अभी तैयार हो रहा है। जब इसकी यूनिट पहली कंप्लीट हो जाएगी तब आपको ये फॉरवर्ड किया जाएगा। ठीक है, तो इस नंबर पर मैसेज करके आप नोट्स ले सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं मुझे नेक्स्ट Class में। Class कैसी रही कमेंट जरूर कीजिएगा।